हालो स्टुडेंट्स आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे पास्ट पर्फेक्ट टेंस प्रिवेस वीडियो में मैंने पास्ट इंडेपनेट पास्ट कांटिनिवस तक के एक्टिवाइस को पैस्वाइस में चेंज करना बताया आज है आपका पास्ट पर्फेक्ट टेंस डेकी इस पास्ट परफिक्टेंज के ट्यू आइस को पैससेतश वेंहेंड़ है बहुत सीमपल है इसको आप देखेंगे तो बहुत आसाणी से आजाएगा सबसे पहले सबसे पहले पास्ट इन अपने टेंस जो होता है इसका एक्टिव टेंस क्या होता है अर्थात जो एक्टिवाइस अंटेंस होता है वो इस टेक्चर क्या होता इसको देखेंगे सबसे पहले एक्टिवाइस में जो पास्ट फर्फेक्ट होता है इसका टेंस होता है प्लस हैड ौप्लस वर्व की थ्रड़ फाम होती है प्लस अबजेक्ट होता है और रिमाइंडर होता है कि यह आपका पास्ट परफेक्ट टिंस देखें इस्टूडंस पास्ट परफेक्ट टिंस को पैसे इसमें चेंज करना बहुत जी है क्यों कि इसमें helping word भी नहीं change होनी है और जो wardraум की third form है ये भी नहीं change होनी है helping word activities की जो होती वहे पैसराइस भी रहेगी और word की third farm चुकी third farm past perfection में word third farm में ही होती इसलिए पैसराइस में भी third farm में ही होगी तो बहुत इसी है जब अबका पैसिवाइस बनेगा तो आपको सबसे पहले पैसे वाज में भी सब्जेक्ट लिखना है ठीक है उसके बाद में आपको helping वर्ब लिखनी है head या helping head plus next word आपको यूद करना है भी उसके बाद में आपको वर्ब की third form जैसे वैसे लिखी जाएगी फिर आपका object होगा उसके बाद में reminder हो जाएगा एक चीज़ ध्यान देनी है जिस तरह से previous sentences में sentence की एक्टिवाइस को पैस्वाइस में चेंज करते रहें तो इसमें भी आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि जो passive आपको जो subject लिखेंगे वो एक्टिवाइस का object होगा ठीके और जो पैस्वाइस में object लिखेंगे वो एक्टिवाइस का subject होगा तो ध्यान देजे एक्जाम्पल लेखें यह यह आपका फिंटेंचेव प्रिजेंट पास्ट परफेक्टेंच का ठीके पास्ट परफेक्टेंच का यह इसको पैस्वाइस में आपके लोक्तुद कर सकते हो ठीके बहुत ही जी हैं तो कितने students change कर सकते हैं इसमें देखैए मेरे साथ में ये subject दे है object है तो हमको क्या हआना है जो बंढादेना है जो जो बंढे है उसको subject गुना देना है ऑसके बीख Алекс लाइट उसके बार नियस्ट वैम में हमको हैट लिखना है क्यों कि पैसवाश का डिखना है head helping word भीज़ के head फिर हमको win लिखना है ठीक है head win फिर हमको v3 v3 कमेंट क्या होता है verb की third form clear ठीक है verb की third form लिख दीज़े word की third form क्या होगी चुकि a verb की third form यहाँ अरड़ी third form में ही लिखी हुई है done है do की third form है तो इसलिए यहाँ भी done डिखा जाएंगास की सायट विंट फिर हमको वाइ लिखना है और दे का अबजेक्टो केस देम हो कि इस टॅ कुछ पर में वाय जुए हापको लगाना है आबजेक्ट से पहले वस्तीधि महीं है यहाँrokْ spark लिगा वी हैड फिनिस्ट आवर होमवर्क थे मिल्कुल बहुत दिए हमें एक्टिव और पैश्वाइब को पैश्वाइश में चेंज करने के लिए सब्जेक्ट अब्जेक्ट पहले देखना है फिर वर्ब देखनी है ठीक है फिर टेंस कौन सा है पास-परफिक्टेंस है ब्यूजक्ट इसका है अब क record ऑब कर सब्जेक्ट होगा किले उंप सब्जेक्ट है अब अब हो मार्क अब है कि रिंद में लुकि तब्र मोग की सब्छाएढ में चाहें अधर स्व्राइब या प्योरल सबजेक्ट हो इसको हम है लिखेंगे हैड धिर हमें क्या क्या है विए वह की धड़ फाम क्या है यहां भी प्रकार से होता है पर भाई लगना है और इक होता है तो यह होता है अपर में चाहिए निद्ध कर सकते हैं कि आमें इस प्रकारव दियान देना है और ठेंस को पहंचान्या है इसकी हेल्पिंग वर्फ यह हैट के साथ में थाड़ फाम होती है ये चेंज्ज ने होता है और उसके बाद में लगा करके जैसे पहले होता था वैसे ही करना है इसमें कुछ इसको सब्सक्राइब लोग उता लिए तो आजे देखे नेस्ट वीडियो है निगेटिव संटेंस निगेटिव संटेंस में आप जो है एक्टिव आइस का स्ट्रिक्टर होता है सबजेक्ट सबजेक के बाद में helping work होती है उसके बाद में नाट लिखते हैं到 के बाद और फिर अब्जेक्ट प्लस रिमाइंडर यह एक्टिव फॉर्म होता है ठीक है पाइसे फॉर्म में बनाने के लिए हम सब्जेक्ट लिखते हैं बर आपको चीज हमेशा घ्यान देनी है जो यहां पर सब्जेक्ट लिखेंगे यह एक्टिवाइश का आपजेक्ट होगा और इसके बाद में हमें हेल्पिग्वार हम है फिरुपे की mustard होती फिर आपजेक्ट और आप्जेक्ट के बाद में Іर्मांडर होता है यह का फॉर्मूला दूफरा आपस्यों खर रहा है ज्यांपल के मातृम देख रिया संटेंज यह इस है नर्थ इतन्ठी इस मैंगोर इस चर्ण उसका oldर करने बदाते आपको सब्से पहले इस उंच का जो कर राम वह आपनेफ में सब्झेक कर बनांगे थिक्ए तो यहां अबजेक्त क्या है देombito कि इस मैंगोर अब क्यों समय क्या हो जाएगा सब्जेक्ट हो जाएगा ठीक है तो यहां सब्जेक्ट बना दीजिए इस महेंगो को चाहे संगें सब्जेक्ट है इस वाइध अगर भी होता तो यहां वी जिए लिखते और उसके बाद में नॉट लगाना है कि प्रच्टरोग करें घर फिर वहर्थ लेकि उसके बाहुँ से पहले पनीकर ना है हट attent इटन पर यह एक्टिवाइस का संटेंस है तो इसमें वैसे होगा this boy had not eaten ठीके पैसिवाइस में बीन का प्रयोगा यहां पर हिक्या हो गया है this mango had not been eaten by this boy तो यह आपका जो हा पैसिवाइस में इस तरह से संटेंस होता है पैस्ट केंगे तो इक्राइस को इस फार्मूला के अधार पर और पैसिव इस को इस स्फार्मूला क्या जाथ करेंगे दूफरे एकजेंपल्ड है आपका यह आरेरल नाट करत veg दियरर एनिमीज की customer Breath डाया इसकी आप son यह इंट्रगेटु संटेंस में इंट्रगेटु संटेंस में सबसे पहले हम होता है पहला होता है जो कॉस्चन वर्ड से सुरू होते हैं फर्स्ट टाइब ठीक है एक वे होते हैं जो कोशनल से शुरू होते हैं दूसरा होते हैं जो helping work से start होते हैं helping work से start जो होते हैं उनका structure एक्टिवाइज का होता है सबसे पहले subject लिखेंगे helping work के बाद में subject work की third form plus object plus reminder plus question mark ठीक है तो यह formula होता है आपका एक्टिवाइज का यह हम पैसे वाइज में से बनाएंगे तो सबसे पहले लिखेंगे structure हैड ही होगा अर्थात सबसे पहले हम हैड ही लिखेंगे जोए के इसके जलदी वर्ब या helping वर्ब है उसके बाद में हमको subject लिखना होगा खिर bean plus verb की third form plus by plus object plus reminder question mark ठीक है इतनी जिए तरीके से हम जो है एक्टिवाइज को पैस्टिवाइज में चेज कर सकते हैं एक्जाम्पल देखिए हैड सचेन प्लेड क्रिकेट अब इसमें जयान दीजिए subject सचेन है और वर्ब प्लेड है आपजेट क्रिकेट है ठीक है जो पैस्टिवाइज बनाएंगे तो यह जो क्रिकेट आपजेक्ट है इसको हम क्या बनाएंगे subject होगा तो इसके साथ है ठीक है फिर आपको subject लिखना लेकिन subject क्या लिखेंगे क्रिकेट ठीक है फिर हमको क्या लिखना है बीन फिर वारुकी थर्ड फार्म प्लेड बाई अबजेक्ट जो है यहां का subject object हो जाएगा सचीन ठीक है नेस्ट एक्जाम्पल और देखेंगे दे हैड कॉम्पलिटेट देयर वार्क तो यहाँ object देयर वार्क है इसको भी जो है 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 यह अफर में एट्यू का है फंटेफ लिग गया था इसको है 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 पहले होगा है यहाँ देयर वार्क यहां पॉस्टन मार्क लेगा ठीक है तो हैड देयर वार्क कॉम्पलिटेड देयर वार्क वेन कॉम्पलिटेड बाई देक अबजेक्ट टो केस्ट देम तो इस तरीक के से आप जो है पास्ट परफेक्ट टेंज के एक्टिवाइस को पैस्वाइस में चेंज कर सकते हों दूसरा फंटेंस होता है इसको आप नोट कर लीजे इससे नोट कर लीजे उसके बाद में दूसरा होता है जिकेंट टाइब दूसरा प्रकार जो होता है सिगन प्रक्ताइब उसमें जो है कोश्चन वर्ट सबसे पहले होता है कोश्चन वाइड प्लस हैड प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब की थर्ड फार्म प्लस अब्जेक्ट प्लस रिमाइंडर प्लस कोस्टन मार्ड ठीक है यह होता है एक्टिवाइस का जब पैस्वाइस बनाएंगे इसकी तो वहां भी आपको साफे पहले कोस्टन वर्ड लिखना है उसके बाद में आपको हाइड लिखना है प्लस subject लिखना है प्लस bean लिखना है उसके बाद में वर्ब की third form लिखनी है प्लस by प्लस object प्लस reminder question बाद ठीक है तो ये एक्टिव आइस से पैसिव आइस में इस प्रकार बना सकते हो ठीक है example देखिए why had they beaten their children अब्जेक्ट है फंटेंस का structure जो है वो चेंज नहीं होगा इंट्रागेटिव रहेगा why had अब यहां से आपको इसे आप अब्जेक्ट बिनाना है their children फिर आपको बेन लिखना है bean beat की third form beaten होती है beaten पहले से लिखा है beaten by और देखा आप एक्टू केस game हो जाएगा तो इस प्रकाल से जो है इंट्रागेट्व का पहला प्रकाल change होता है डूफरा जो होता है इसमें question word पहले लिखा होता है बाकी सारे प्रक्रिया जो है पहले वाले structure के अंसार ही होती है एक एक्जामपल और देखिए why had they read new books इसमें भी सबसे पहले हमको question word वही लिखना होगा why फिर new books plural है फिर भी यहां पर helping word भैड़ी रहेगी had new books been और उसके बाद read की third form read होती है read by they देखा objective case क्या हो जाएगा दे यहां subject के रूप में है तो दे है और यहां object के रूप में जाएगा तो क्या हो जाएगा देंग तो इस प्रकार से यह पास्ट पर्फेक्ट के एक्टिवाइज को हम पैसे वहीज में चेंज कर सकते हैं अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया सब्क्राइब कीजिए लाइक किजे, शेयर किजे, धन्यवाद